गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपको काविक खंड से पार्ट आठ माखनलाल चतुरवेदी जी का जीवन परिचय पढ़ाएंगे इस जीवन परिचय को आप अपनी कॉपी में लिख लीजे लेखक का संचिप्त परिचय तो माखनलाल चतुरवेदी का जन्म हुआता चार अप्रेल 1889 इस्वी में जन्मिस्थान होरंगाबाद मद्यप्रदेश पिता का नाम नंदलाल चतुरवेदी भाषा सेली, खडी बोली तथा ओजपूर्ण सेली, रचनाय, हिम किर्टनी, हिम दरंगनी, युग चरण, माता समरपन मृत्युविती 30 जन्वरी 1968 इस्वी में और ये विसेश रूप से प्रभात, प्रताप, कर्म वीर पत्रिका के संपादक थे इन्हें पद्म भूशन उपादी से अलंकृत किया गया, माकरलाल चतुरवेदी जी हिंदी साहित्य में भारती आत्मा के उपनाम से प्रशिद्य थे, ये ऐसी कवी हैं जिनोंने युग की आत्मा तथा उसकी अवशक्ता को पहचाना, गुलाम भारतीयों की देनी दशा को देखकर उनकी आत्मा करह उठी, इसी कारण उनकी कविता में आग, जोश, तपन, प्रेणा तथा आत्म उतकर्श की भावना देखने को मिल जाती है, उनकी लेकनी का संदे है कि अपने में मिटा देने में ही आनंद है, चतुरवेदी जी जैसे राष्ट प्रेमी की कविता म ऐसी भावना होना स्वभाविक है, जीवन परिजय, माकललाल चतुरवेदी का जन्म चार अप्रेल 1889 इस्वी में मद्ध प्रदेश के होशंगाबाद जिले के बवई नामक ग्राम में हुआ था, इनके पिता का नाम पंडित नंदलाल चतुरवेदी जी एक कुशल अध्या इन्हों ने प्रात्मिक सिक्षा विद्यालय में प्राप्त करने के पश्चाद घर पर ही संस्कृत, बंगला, गुजराती, हिंदी और अंग्रेजी भाशाओं का ज्यान प्राप्त किया, कुछ दिनों तक अध्यापन कारी करने के पश्चाद चतुरवेदी जी ने प्रभा नामक माशिक पत्रिका का समपादन किया, ये खंडवा से प्रकाशित कर्मवीर पत्र के का समपादन और प्रकाशन करते थे श्रेगड़े संकर विध्यारती की प्रेणा के संपर्ग में इन्होंने राष्टी आंदोलन में भाग लिया और अनेक बार जेल यात्रा भी की कारावास के समय भी इनकी कलम नहीं रुकी और कलम के माध्यम से ही ये देश की स्वाधिनता से लड़ते रहे सन 1947 इसवी में हिरी साहित सम्मेलन के ये सभापती भी निर्वाचित हुए इनकी हिंदी सेवाओं के लिए सागर विशुविद्याले ने इन्हें डीलित की उपाधी से तथा भारत सरकार ने इसे इन्हें पद्म विभूशन की उपाधी से अलंकृत किया अपनी कविताओं द्वारा नव जागरण और क्रांती का संग फूखने वाले चतुरवेदी जी 30 जन्वरी 1968 इसवी को दिव्यांग दिव्य गंत हो गए इनकी रचनाएं इनकी रचनाओं में कविता संग्रा है हिम किर्टिनी हिम तनंगिनी माता युग चरण समर्पन वेडू लो गुंजेधार राम नौमी और गद्धी रचनाएं हैं साहित्य देवता कला का अनवाद संतोस बंधन सुक और कृष्ण अर्जुन युद्ध तो माशिक पत्रिका थी और हिंदी साहित्य में इस्थान माखनलाल चतुरवेदी हिंदी साहित्य के ओजपूर्ण भावात्मक सैली के ओजोश्वी कवी हैं राष्टी चेतना के ओजोश्वी कवी में इनका मूर्ध्य इस्थान है तो बच्चों ये हो गया माखनलाल चतुरव प्रेदी जी का जीवन परिचे आप इसे अपनी कॉमिक में लिख लीजे आज के लिए वस इतना ही